Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी Worksheet 14 Mathematics के बेटा 6th class के बच्चों के लिए 12 तारीख की है, ओके। जिसमें आज हमारा टॉपिक रहेगा फ्रैक्शंस चैप्टर से कंसेप्ट क्या है फ्रैक्शन का, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। A fraction is a number representing a part of whole. तो एक फ्रैक्शन क्या है, एक नंबर है जो रिप्रेजेंट करता है होल, यानी कि एक ये होल कोई भी आकृति है या कुछ भी है, इसका ये हिस्सा हम क्या कह देंगे, ये फ्रैक्शन है। मतलब कुछ टुकड़े को या कोई भी हिस्सा हो सकता है। ये क्या दर्शाते हैं, किसी भी होल थिंग्स का कोई पार्ट जो दर्शाता है उसको बोलते हैं fraction, okay. The whole में भी ए सिंगल ऑब्जेक्ट और एक ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट। जो होल होता है वो क्या हो सकता है, ग्रुप भी हो सकता है किसी ऑब्जेक्ट का या सिंगल ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। जैसे ये सिंगल हो गया, ये ग्रुप हो गया ऑब्जेक्ट्स का, ओके। अब नोट क्या बेटा, when expressing a situation of counting parts to the right a fraction, अगर हम एक्सप्रेस करते कोई सिचुएशन काउंट पार्ट, ठीक है, टू राइट ए फ्रैक्शन, किसी फ्रैक्शन को लिखने के लिए, it must be ensure that all parts are equal. यानी कि बेटा देखो, हम ऐसा नहीं कर सकते कि हमने चार हिस्से किए और इस तरीके से चार हिस्से कर दिए, तो ये गलत है। हमें इक्वल चार हिस्से करने हैं किसी भी चीज़ के, अगर हम एक्सप्रेस कर रहे हैं कोई भी चीज़ काउंटिंग में, ठीक है, फ्रैक्शन में। तो अब ये देखो यहाँ पर नीचे दिया in five by seven, five is called the numerator और सेवन is called denominator. तो देखो बेटा इंपॉर्टेंट है फाइव बाई सेवन, ये होता है डिनोमिनेटर, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए। देखते ही फ्रैक्शन में आपको यहाँ पे ध्यान होना चाहिए कि यहाँ क्या है, ठीक है। ये क्या है बेटा, न्यूमरेटर, ठीक है, इसको बोलते हैं न्यूमरेटर, याद रखना। अब बेटा फ्रैक्शन बनाते कैसे, देखो फ्रैक्शन का मतलब क्या है, ये क्या है, एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, एक शेप है, ठीक है। इस शेप के अंदर क्या है बेटा, छायांकित किया हुआ है इसको, तो कितना हिस्सा छायांकित किया है, पूरा का पूरा एक ही है कोई ऑब्जेक्ट और उसका पूरा का पूरा एक हिस्सा क्या है, छायांकित किया है। तो हमारा क्या आ गया बेटा, फ्रैक्शन 1। अब इसमें देखो अगर हम इसके क्या कर दे, पार्ट्स कर दे, चार पार्ट कर दिए, उसमें से एक को छायांकित किया है, तो देखो टोटल कितने हैं, पहले ये लिखोगे नीचे, टोटल क्या है, चार पार्ट्स हैं, एक को छायांकित किया है तो वन बाई फोर आ गया। इस वाले में सोचो दिमाग में बेटा, मेरे बताने से पहले क्या आना चाहिए, और आपको लगेगा हमारा तो गलत आ रहा है, तो आप सही हो बेटा जो सोच रहे हो। कुल कितने हैं, चार हैं, चार में से दो को छायांकित किया है। बट अब क्या करोगे, यहाँ पे देखो दो से हम डिवाइड कर सकते हैं ना, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो ये क्या आ गया वन बाई टू। ये इसकी क्या हो गई, सिंपलेस्ट फॉर्म हो गई फ्रैक्शन की। हमेशा हम फ्रैक्शन को सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखते हैं, ओके। अब नेक्स्ट देखो बेटा, गलत नहीं है, टू बाई फोर भी लिखोगे तो गलत नहीं है, लेकिन हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में ज़्यादा लिखते हैं। सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होती है, जब ये ऊपर वाला नीचे वाले से डिवाइड ना हो सके तब वो सिंपलेस्ट फॉर्म में होता है कोई भी फ्रैक्शन, ओके। अब बेटा यहाँ पर तीन को छायांकित किया और टोटल चार हैं, तो चार में से तीन को छायांकित किया है, तो ये बन गया फ्रैक्शन, ठीक है। अब बेटा फ्रैक्शन को नंबर लाइन पर कैसे दर्शाते हैं ये देखो, तो हमें पता है नंबर लाइन क्या होती है बेटा, इस तरीके से होती है, ये बीच में जीरो होता है, इधर सारे पॉजिटिव होते हैं और इधर सारे नेगेटिव नंबर होते हैं, ठीक है। अब फ्रैक्शन में बात करेंगे तो हमने क्या लिया बेटा, हमने इस वाली संख्या रेखा की ये वाले हिस्से की बात कर रहे हैं अभी, ठीक है। तो देखो हमने यहाँ जीरो ले लिया, अब इधर वाले हिस्से की बात कर रहे हैं। अब हम क्या कर रहे हैं, इस नंबर लाइन को दो भागों में डिवाइड कर रहे हैं, जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक एक, यहाँ से ले लेकर यहाँ तक दूसरा भाग, ठीक है। तो दो भागों में डिवाइड कर दिया। अब दो में क्या है तो हम नीचे क्या कहेंगे, इस पॉइंट का क्या होगा भाग का बेटा, दो भाग डिवाइड किए हैं, दो में से ये पहला भाग है, ये वाला बेटा दो भागों में से दूसरा भाग है, तो इसको डिवाइड करो फिर से सिंपलेस्ट फॉर्म में तो वन आंसर आएगा, ये वन ही लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। अब नेक्स्ट में देखो बेटा, दिमाग लगाओ अपना, जीरो है, इसके कितने हिस्से किए गए हैं, तो जीरो से लेकर यहाँ तक क्या हुआ वन, फिर ये यहाँ से लेकर यहाँ टू, यहाँ से लेकर ये थ्री, यहाँ से लेकर ये फोर, चार हिस्से किया, वन टू थ्री फोर। अब बेटा देखो चार हिस्सों में से वन पहला भाग है, चार हिस्सों में से ये दूसरा भाग है, ये चार हिस्सों में से तीसरा भाग है और ये चार हिस्सों में से चौथा। इसको डिवाइड कर तो क्या आ गया वन, ठीक है। तो ये पता चल गया नंबर लाइन पर कैसे दर्शाए हमने। आपसे कोई बोल दे पांच हिस्सों में डिवाइड कर दो नंबर लाइन को तो कर दो। यहाँ पर कितने में किया है, यहाँ से लेकर यहाँ, पहले वाले को काउंट नहीं करते, यहाँ से लेकर यहाँ, ये क्या है one two three four five six seven eight, तो एट हिस्सों में इसको डिवाइड किया। इसका मतलब क्या है, ये हमने नीचे लिखा एट, ये पहला भाग है तो पहला, फिर दूसरा भाग, फिर तीसरा भाग, फिर चौथा पार्ट है, मतलब पार्ट की बात कर रही हूँ, फिर ये पांचवा पार्ट है, ये छठा है और ये सातवां है, आठ में से सातवां भाग है और ये आठवें में से आठवां भाग है, जिसको हम क्या कर सकते हैं वन लिख सकते हैं सिंपलेस्ट फॉर्म में, ठीक है। तो ये नंबर लाइन पर हम दर्शाते हैं, ये सारे फ्रैक्शंस इस तरीके से दर्शाए जाते हैं। Fractions can be shown on a number line, every fraction has a point associated with it on the number line. तो जितने भी फ्रैक्शन होते हैं वो सभी नंबर लाइन पर दर्शाए जा सकते हैं एक पॉइंट के द्वारा, ठीक है। अब प्रैक्टिस करते हैं बेटा, यहाँ पर देखो ये दिया है, मैंने क्या कहा था डिनोमिनेटर हमेशा इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान दो। क्या दिया है तीन, किसी भी ऑब्जेक्ट के या किसी भी क्वांटिटी के तीन हिस्से हुए हैं, इसका मतलब। तो नंबर लाइन पर आपसे बोला गया दर्शाने को, तो नंबर लाइन बनाओ, ये बना ली, ये हमने जीरो मान ली। अब इसके तीन हिस्से करने, तो देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक वन, यहाँ से लेकर यहाँ तक टू, यहाँ से लेकर यहाँ तक थ्री, और इक्वल होना चाहिए ये डिस्टेंस तीनों का, ये ध्यान रखना बेटा, मैं रफली बना रही हूँ, आपको अच्छे से स्केल से बनाना है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या है वन हिस्सा, ये दूसरा, ये तीसरा, तो तीन हिस्सों का ये पहले वाला भाग है, ये तीसरे हिस्से का दूसरे वाला भाग है, मतलब तीन हिस्सों में से ये तीसरा है, तो ये किसके बराबर है, एक वन के भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब आपसे बोला टू बाय थ्री बताओ कहाँ है संख्या रेखा पर, तो ये आप इसको ऐसे बनाओगे तो आपको संख्या रेखा पर, ये तो मैंने बताया था आपको नीट एंड क्लीन इस तरीके से बनाना है, तीन हिस्से करो तो क्या हो गया one by three, two by three और three by three equal to one. अब कहाँ है टू बाई थ्री कहाँ है बेटा, ये इसको सर्कल कर दो, वन बाई थ्री कहाँ है, ये रहा, इसको सर्कल, ये वाली बतानी है, ये मैंने आपको समझाने के लिए बताई है बनती कैसे है। और नेक्स्ट देखो बेटा, कितने हिस्से हैं? पाँच। तो आपको नंबर लाइन को कितने में डिवाइड करना है? पाँच में। तो जीरो मानो सबसे पहले इनिशियल पॉइंट, फिर one two three four five, तो ये क्या हुआ? पाँच हिस्से हैं, सबके नीचे पाँच लिख लो, ठीक है। अब ये पहला है, ये दूसरा भाग है, ये तीसरा है, ये चौथा और ये पांचवा है। इसको काट के क्या लिखेंगे? वन। अब पूछा टू बाई फिफ्थ भाग कौन सा होगा? ये वाला। थ्री बाई फिफ्थ ये वाला, बन गई नंबर लाइन। अब यहाँ पर देखो नेक्स्ट वाले में क्या है, सिक्स पार्ट्स किए गए हैं, तो सिक्स पार्ट कर दो। ये जीरो माना, one two three four five six, तो सिक्स भाग हैं सबके, सबके नीचे सिक्स तो आएगा फ्रैक्शन में। One two three four five six, इसको काट के हम क्या लिख सकते हैं? वन। अब पूछा वन बाई सिक्स भाग कौन सा, ये रहा, इसको सर्कल कर दो। फिफ्थ बाई सिक्स, ये रहा फाइव बाई सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, थ्री बाई सेवन और सिक्स बाई, यानी कि टोटल कितने हैं बेटा, सेवन पार्ट्स हैं किसी नंबर लाइन पर। कंसिडर करो जीरो, फिर one two three four five six seven. अब बेटा सेवन पार्ट्स है तो सबके नीचे क्या आएगा फ्रैक्शन में, सेवन, ठीक है। फिर ये फर्स्ट भाग है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है, ये सिक्स्थ है और ये सेवन, इसको हम वन लिख सकते हैं। अब आपको थ्री बाई सेवन दर्शाना है तो ये रहा, सिक्स बाई सेवन का है ये रहा, ये बन गई नंबर लाइन, ठीक है, बहुत ही आसान सी थी। अब नेक्स्ट देखो बेटा कि write the fraction for the points A and B on the number line. तो आपको क्या बताना है, नंबर लाइन पर इसका फ्रैक्शन क्या होगा और इसका क्या होगा। तो देखो यहाँ पर तो तुम्हें नंबर दिए थे, नंबर लाइन पर फ्रैक्शन पूछा था, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या दिया, नंबर लाइन पर वो पॉइंट दिया है, पॉइंट पूछा था, यहाँ पर पॉइंट दिया है, नंबर पूछा है। तो देखो सबसे पहले क्या करोगे बेटा, वही जो हम वहाँ करते थे उल्टा कर देंगे। ये जीरो है, इससे आगे काउंट करो, एक भाग, दो भाग, तीन भाग, चार भाग, पाँच भाग और छः भाग, मतलब छः भाग में डिवाइड है। तो ये क्या हो जाएगी, सबके नीचे छः लगा दो, ठीक है। ये भी छः ही है एक किस्म का, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये फर्स्ट भाग है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है और ये फिफ्थ है और ये सिक्स्थ है, जिसको वन लिखा गया है। अब आपसे क्या बोला गया है, ए, ए पॉइंट यही तो है, तो देखो ये टू बाई सिक्स है, बी पॉइंट क्या है, फाइव बाई सिक्स, बन गई आपकी नंबर लाइन, ठीक है। तो आप क्या बताओगे, इसलिए ए क्या है टू बाई सिक्स और बी क्या है फाइव बाई सिक्स, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। नेक्स्ट में क्या दिया हुआ है, question three, write fractional part of shaded region. तो फ्रैक्शनल पार्ट में लिखना है, ये शेडेड रीजन दिया है, फ्रैक्शनल पार्ट बनाओ इसका। तो देखो सबसे पहले टोटल देखो कितने पार्ट्स हैं इसके, एक दो तीन चार, तो चार लिख दिया हमने डिनोमिनेटर में। कितने भागों को शेडेड किया है, वन टू थ्री, तो थ्री ऊपर आ गया, तो ये इसके इक्वल हो गया। ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो टोटल कितने, आठ। कितने भागों को, दो को छायांकित किया। अब ये दो डिवाइड करेगा इसको, तो क्या आ गया हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म में वन बाई फोर, ठीक है, ये फ्रैक्शन आ गया। फोर्थ क्वेश्चन क्या है बेटा, फोर्थ देखो अच्छे से, यहाँ पर आपको क्या बोला गया है कि यहाँ पर बोला बेटा आपको represent and shade the following fraction in any geometrical figure. कोई से भी बना सकते हो आप, सर्कल में बनाओ, आप इस तरीके से बनाओ, ठीक है, वो स्क्वायर बनाओ या आप रेक्टेंगल बनाओ या फिर आप ट्रायंगल बनाओ, कुछ भी बनाओ, ठीक है। अब आपको क्या बोला है कि थ्री बाई फोर को इनमें से किसी भी पर भी दर्शा सकते हो, कोई भी एक पर, ठीक है। मैं चारों पर दिखा रही हूँ आपको। थ्री बाई फोर यानी कि चार हिस्से हैं इसके, चार हिस्से, इक्वल हिस्से और, ठीक है, ये याद रखना है, इक्वल पार्ट्स करने हैं। ऐसा नहीं कर देना है कि ये आकृति थी और तुमने ये चार हिस्से बना दिए, ये गलत है, ठीक है। इसके भी चार करो, एक दो तीन चार, ठीक है। ये क्या हो गया बेटा, चार हिस्से हो गए, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो बेटा क्या करोगे, या फिर आप इसके कैसे कर सकते हो, आप इसको इस तरीके से भी कर सकते हो। वन मिनट, इसको कैसे करोगे, ऐसे इसके चार हिस्से हो गए, एक दो तीन चार, ठीक है, ये इक्वल हिस्से हैं, ओके। अब आपको तीन को क्या करना, शेडेड, तो वन टू थ्री आप कंप्लीट कर देना। ये वाली बना रहे हो तो वन टू थ्री, ये वाली बना रहे हो तो वन टू थ्री, और ये वाली बना रहे हो तो वन टू थ्री, कोई से भी तीन कर दो, तो ये आपका क्या होगा, शेडेड हो गए। अब नेक्स्ट क्या बोला बेटा, नेक्स्ट थ्री बाई फिफ्थ, पांच हिस्से करने किसी आकृति के। मान लो मैंने कौन सी आकृति ले ली बेटा, ये आकृति ले ली, one two three four five, पांच हिस्से हो गए। तीन को क्या करना है, छायांकित करना है, वन टू थ्री, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कितने हिस्से करने पड़ेंगे एक आकृति के, छः, तो one two three four five six, इसमें से दो को छायांकित करना है, वन टू, ठीक है। आप कोई सी भी बना सकते हो ज्योमेट्रिकल फिगर। तो बहुत ही आसान सी मज़ेदार सी थी बेटा ये आज की आपकी वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको भी मज़ा आया होगा इसको करते हुए, समझ भी आया होगा न, ठीक है। नहीं आया तो बेटा कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, कोई डाउट हो तो आपका। इस वीडियो में इतने ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक जो है हम अपनी नेक्स्ट वर्कशीट में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.